मुझे बिना बताए हैं नई दुकान खोली नवस्ते सर कहिए क्या चाहिए एक किलो चिकान एक किलो मटान एक किलो फीश चाहिए अरे ये चश्मे की दुकान है सर अबेने दिखता गया चल चाहिए यह सुपर है सर एक बाद ट्राइए कीजिए यह देखिए नया मौडल सर ट्राइए कीजिए कि दुकेगा चीप माल लेने वाला चीप आद मीं दिखता हूं क्या वजह कास्टली चीजिखा एक बार यह ट्राइक कीजिए यह मौडल शहर में कहीं नहीं मिलेगा साथ एटम करीदा है तो 2000 रुपए का मिलता है आपको डिसकाउंट नहीं चाहिए बिल कितना हुआ बॉल यह लीजिए ब्रहू इस आइटम राजा को बिल देने का फायदा अब इस बिल में जतना एमांट होता क्याश दिला का है मेरे साथ मजाग कर रहे हो क्या इस बिल का एमांट भरो वर्नस सारे आइटम यहां रख दो अपाव वापास रखने है बोल रहे है एकलमंदी पहले दिखानी चाहिए थी इस एरिया में दुकान खोलने से पहले जैसे ग्रहक के बारे में पता किया था बिलकुल वैसे ही हमा बारे बारे में भी पता कर लिया होता है या दख ना आइटम राजा इस जैसे चश्मा बेशने वादे दुगान धार का भाई न एच्छे टोपी पहना दी मीडिया वालों को मेरा नमस्कार मेरा पोता लव कुमार जिसकी उम्र दस साल है वो मंदिर के सामने खेलते खेलते कहीं गुम हो गया है जो भी हमें उसका पता बताएगा मैं जिंदगी भर के लिए उस इंसान का एसानमंद रहूंगा उसे पचीस लाग का इनाम भी दूंग हमारी पुलिस उसे पूरे शेयर में ढून रही है जल्दी हम उसका पता लगा लेंगे और उसके लिए हमें आप मीडिया वालों का सयोग चाहिए थैंक यू हो गया है ये कहा नहीं जा सकता बच्चे के बारे में पता चलने पर रेडियो सिटी को एसमस कीजिए सिटी स्पेस आपका नाम लेकर 56060 पर एसमस कीजिए पेरेंट्स आप लोगों को मेरी एक खास रिक्वेस्ट आप अपने बच्चों बर थोड़ा ज्यादा ध्यान सुनते रहे एफ-e-e-m, एफ-e-e-m का मतलब रेडियो सिटी 91.1 सर, सर, आर क्लोज होने का टाइम हो गया, उठिया ना सर, सर, क्या हुआ, सर, ये ज्यादा पीके आउट हो गया है, ये कौन सी नहीं बात है, क्या इन्होंने बिल पे किया, दिया, और टेप भी दिया सर, ब्रिंकर कहबाले को फोन करो, वो इसे ले जाएगा, टेप भी ले गया, कंजूस कहीं का, हेलो भीया, ओके, टू मिनिट्स में आता हूँ, हेलो भीया, दे जाता है, वो ... झाल है कर 122 बहुन है शेता है झाल छूहrane नमसे भईया, दो मेरा पैसेंजर का है? अंदर है एए एए इस पैसेंजर हाई अलब लब यूटु का हा हुतार नहीं? अभे उतार क्या चडी नहीं गाड़ी प्रिपेड है, प्लेस और फेर कन्फर्म होने के बाद ही इंकमिंग और आउटगोईंग होगा, इसलिए तेरा पेमेंट तो मैं दे दूँगा यार, इस थाउजिन रुपिस, टेक दिस and enjoy the change लेकिन ये तो पांसो है, बड़ चलेगा, चलो अरे, चलीए अरे, सिवे बेटो, मा, सिवे ठोहने रही अलो, वीजे बारे रेस्टरांट, वकी टू मिनिट्स चलो अंदर बेटो है जाओ जाओ एए एए थोड़ा इड़्यस करो क्या कर दा है यार अरे ये कैब है या कोई पुब्लिक कर दो पस पूरा शेर गुमारा हमें या पहले तुम्हें ही उतारूँगा ओके वेरी गॉड़ फस्ट मुझे उतार देना कितने चड़ा वो पॉइंट नहीं है कितने चड़ी वो पॉइंट है मैंने फूल कंट्री चड़ाए पहले मुझे ड्रॉप करना कितनी स्पीड में चल रहा है 60 क्या स्टीव कोई स्पील होती क्या बच्चा संजा बड़े बैठे यहां पेच्छा शाए स्पीड माझा पहला हॉआ है बया सेविंटी यहां मैं मैं कहता हूं तू टू टू टूटी में लगा तू टू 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 ले गया तू एक्सिने अरे आगी देखो गाड़ी है एक क्या कर रहे हो संबल के संबल के संबल के ये मेरी रोजी रॉटी है इसका क्याते है असले डावी ते रॉटा कही का कि अज़त कर रे आप भार निकलो मेरी काड़ी खारा वो जागी चलो कि अब आप एक अरे सेजवान चत्मिया यहां पर कब लगी कि अब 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 आप अब आप अब आप अब आप एबल नंबर फोर में बेवड़ा कहां है हेलो भाईया भाईया यह क्या यह तो बिल्कुल मेरी कारबन कॉपी दुनिया में एक जैसे साथ लोग होते हैं यह बात तो मैंने सुनी थी यह भी उनी में से एक हो है क्या फरक पड़ता है यह पीने के लिए पैदा हुआ है मैं उतारने के लिए पैदा हुआ हूँ भाईया अरे कहां जाना है यह अंधेरा अंधेरे से मिलने तक वो सुरज से सुभा होने तक हैं मुझे किसी सेफ प्लेस पर ले चलो सेफ प्लेस अभ आ! सर्पकल्लिया? है! क्या हुआ भाय। तुम कऊन है विल्कुल मेरी तरह दिखते हो तुम मेरी तरह दिखते हो तो क्या हुआ तुम्हारे पाधर का नाम क्या है? नरसीमा चारी क्यों हाँ? चारी है, पर मैं तो मैं तो नाइडू हूँ फिर हम दोनोव seen food relation or blood relation रहे तो ही ऐसा पेदा होते हैं क्या है सद्डय पेशन फिल्म में दोало मिता बैच्चन नहीं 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 प्रीषय कपूर फिल्म सफित कूरा ने नहीं ल 250 पेट्र से लोग मुझे घर तक सुरक्षित पहुंचा देता हूँ, मतलब यहां मुझे मैं ही लाया हूँ, ओके, बापरे, अब यहाता हूँ एई, चाचा, सुप्रभाद, है, कौन है रहे तो, अज सुबह सुबह यहां पर क्या कर रहा है? चे, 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 बेवडे पीकर बड़ी-बड़ी बाते करते हैं, यह तुमने प्रूव कर दिया, चाचा, मुझे बेवडा कहता है, तु कौन है यह पहले पता, चाचा, कल रात को तुम फुल पीकर टाइट थे, तो मैंने नहीं तो तुम्हें यहां तक सुरक्षित पहु पस्टाओ पार्क में एक ही पर असल मैं, तुम्हें इस तरह से रास्ते में नहीं बदखना चाहिए, यह देखो, यह है मेना घर, इस घर में अकेला रहता हूँ मैं, यहां पर आउट हाउस खाली है, आकर रहे हो उसमें आओ, तैंक्स बोलने की ज़रती, मैं भाड़ा नही कैंस, रेंट 10,000 रूपए, एडवांस 20,000 रूपए, चाहिए तो रहो वरना गेड़ाट, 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 अचा, 20,000 की बाद चोड़िये, 20 रूपए भी नहीं है, पीने के बाद बोलते हैं, आओ, उतरने क अदर से आने वाला और यह बाहर से आने वाला दोनों सेंदी रहे हैं क्या हुई बताना इतनी सी बात है यह पैसे रख लो उसे जाके देदो यह ले लो यह तुम दोनों इतना सेंदी रहे हो इस लिए हम दोनों की शकले मिलती है प्लू का पट्टा पता नहीं एक ही टैप का पानी इस लिए सेम भाईया इस रूम क्यों लगता है आपको बहुत जरूरत है क्यों बोलो मुझे एक लड़की चाहिए लड़की भाईया आप जैसे दिखते हो वैसे हो नहीं वैसे मैं तो पहले से सोच रहा था कि तुपरें अ है हलो हां मेरा मतलब था कि मुझे प्यार करके शादी करने के लिए एक लड़की चाहिए अरे यार असले मैंटर बताओ वो एक लंबी कहानी है ओ फ्लाश बैक हम तो फिर एक मिनिट अब बोलो भाईया जब मैं चोटा था तबी मेरे ममी पापा गुजर गए उस समय मेरी नानी की तबियत भी बहुत खराब थी उन्हें डर था कि मैं कहीं दर-दर न भटकूं अरे सुम्बू मेरा वक्त हो चुका है माजी आपको कुछ नहीं होगा मेरी एक आखरी खौईश है तू पूरी करेगा बोलो माजी अपनी बैटी सुबा लक्षमी की शादी मेरे नाती से करवाएगा जरूर माजी मैंने आपकी बात को कभी टाला है क्या बच्पन से ही सुबा लक्षमी को देखना उससे शादी करना और जिंदगी शेयर करना ऐसे कभी फिलिंग्स आई ही नहीं तुम्हें कभी फिलिंग्स आया ना आए मैंने अपनी माजी से वादा किया है तुम्हारी शादी मेरी बेटी से होगी वो बात नहीं अंकल, मेरी बात तो से सुन लो, हम इज़द के लिए जिन्दकी दाव पढ़ागाते हैं, बात इज़द पर आई तो मैं कभी किसी के नहीं सुनता, सिर्फ फैसला सुनाता हूँ, और मेरा फैसला है, तुम्हारी शादी मेरी बेटी से होगी अंकल, मुझे माफ कर दीजिये, मैं आपकी पसंद की लड़की से नहीं, जो लड़की मुझे पसंद आएगी, मैं उसी से शादी करूँगा, मुझे ढूबने की कोशिश मत करना, प्लीज, मैं हैतराबाद चाह रहा हूँ तुम अकल के दुश्मन हो, भागते समय कोई अपना पता देता है गया, वो क्या है न, मुझे जूट बोलने की आदत नहीं है अच्छा, तो आप क्या करोगे लव, मुझे एक खूबसूरत लड़की को तूड़ना है इस शेहर में ऐसी कोई लड़की मिलेगी मिलेगी? तुम्हें अब हैदराबाद की लड़कियों के बारे में क्या क्या बताओं? जरहेने देखो, देखते ही रहे जाओगे सुचते रहे जाओगे सपनों में आके सताएं इनकी बात है ब्यारी, काटिल इनकी अदाएं मैया, तेरी इस जन्न में शादी नी होगी अरे, तुझे एक से एक मस्त लड़किया दिखाईी मैंने मुझे ऐसी कोई चाहिए जिसे देखती फ्लैट हो जाओं मेरे हाट में लव बग जलने चाहिए अगर उसे जलाना है, तो तुझ में फीलिंग्स होनी चाहिए फीलिंग्स तेरी जोड़ी ढूढ़ने में मुझे बहुत तकलिफ हो रही है भगवान के अलावा और कोई नहीं ढूढ़ पाएगा भगवान से होगा की नहीं उस माता से पूछ लेते हैं बहुत ताम जाम है ए भायो, उस माता को ऐसे क्यों देख रहे हो? मुझे वो योकिनी बहुत पसंद आई चे, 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 तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या भया, देवी का भक्त बनने की सोचो तो गलत बात नहीं है पती बनने की मत सोचो, ये प्रकृती के खिलाफ है मा, मैं बहुत परिशान हूँ मा, मुझे मेरे बिजनस में बहुत लॉस हो रहा है मा इस मुसीबत से बचने का रास्ता बताओ मा भर्त, क्या तुम कभी तिरुपती मंदिर गये हो? मैं तु नहीं गया हूं मा, लेकिन मेरे माबाप और बीवी गये हैं स्वामी, स्वामी, तुम महनत से उपर आए हो तो इश्वर ने कहा है, तुम्हें उतनी ही महनत से अपनी मा को मंदिर की स्वीरिया चढ़ाने होगी यह क्या कह रही है? मेरी मा तो दो महने पहले ही गुज़र चुकी है तुमने अपना रास्ता पूरा तय नहीं किया, इसलिए बाला जी को गुस्सा आ गया है अधूरा छोड़ा काम पूरा नहीं कर रहे हो, इसलिए तुम इतना कष्ट भोग रहे हो तो अब मैं क्या करूँ मा, तिरुपति जाकर दान करूँ क्या? एक मिनिट रुखो स्वामी जी के चरणों में, इन्हें मैं अर्पन कर दूँदू बहुत अच्छी बात है, अहां माता, स्वामी का सेल नमबर मुझे भी देदो, मैं भी उनसे बात कर ले नहूँ है, अपना मूबंद कर, क्या हुआ, पाग, आपको इस्पेशल दर्शन चाहिए? जी हां, स्वामी ठीक है, एक्स्ट्रा खर्चा होगा जितना भी खर्चा हो चलिगा तो आप जड़ा इस तरफ से आईए लगता है दुझे टकला करेंगे तुम्हारी क्या समस्या है भक्त? अगर तुम्हें इतनी दिव्य शक्ती है तो हमारी समस्या तुम्हें पता होनी चाहिए भक्त, मा तो सब जानती है स्वामी को कुछ कहना है तो पहले हजार रोपे कुंडी में डाल दो बया एक मिलो चुखो, माता का एक छोट़सा टेस्ट लेते हैं हम दोनों एक जैसे हैं न, तो हमारी मा एक है या पिर हमारी पपा एक है हमारी मा सिस्टर्स है या पपा प्रदर्स है तुम दोनों की बीच में मदिरा और सिर्फ चखने का ही संबंध है रगत शंबंध विल्कुल नहीं है वा, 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 100% करेक्ट और तुम ईश्वर की बनाई सबसे खुबसूरत रचना धून रहे हो 1000% करेक्ट मुझे लव करने के लिए, अपने लाइफ शेयर करने के लिए एक होश यार और खुबसूरत लड़की की ज़रूरत है कितनी खुबसूरत लड़की चाहिए, जरा कहो तो संञ्या सीनी नहीं होती तो मैं आपका ही नाम ले लिता बात क्या है, इतना तुम क्या सोच रहे हो वो लड़की अगर मेरे जितनी खुबसूरत हो, तो चलेगा ना माता, बस माता, आपकी जितनी खुबसूरत बस हो गया एक लड़की जो हुबभू मेरी तरह है, पूर्व दिशाकी और पार्क में मिलेगी, जाओ सेम एकदम तुम्हारे जैसी लड़की कैसे आज रखती है, मैं नहीं मानता कामात तुरानम नभयम नलज्चा, प्रेमात तुरानम नभूतो नभविश्यतो जब तुम दो हो सकते हो, तो हम दो क्यों नहीं हो सकते मैं चलता हूँ माता, शीख चाओ भाईया, मुझे कुछ कंफ्यूजन है, मुझे सा क्लियर हो गया है, तू चल उनका सेट अप और गेट अप देखकर बिलकुल चोर लग रहे थे वो लोग, अगर तू मुझे एंकरेज नहीं कर सकता, तो डिसकरेज तो मत कर, हो गया इमोशनल बापरे शॉरी है जी ने, शॉरी तू मुझे कहना चाहिए मैंने आपको ऐसा लगता है पहले कहीं देखा है मुझे भी ऐसा ही लगता है मुझे तो लगता है आपके साथ मेरा जनम चन्मानतर का रिष्टा है एक्सेक्टली, सेम फिलिंग्स रोज आप इस पार्क में आते हैं आप अगर रोज आओगी, तो मैं भी रोज आया करूँगा तो फिर कल शाम 430 को मैं यही पर आपके लिए बेट करूँगी के लिए चलना मेरा वालेट बिना मांगे दक्षिना ले गई बोला था ना भाई वो एक नमबर की चोरनी है कंपवा मुझे बिना बता यहां नई दुकान खोली नमस्ते सर कहिए क्या चाहिए एक किलो चिकान एक किलो मटाने किलो फीश चाहिए अरे यह चश्मे की दुकान है सर अमेने दिखता क्या चल चश्मा दिखा है यह सुपर है सर एक बार ट्राइक कीजिए यह देखिए नया मॉडल सर ट्राइक कीजिए एक सेकंड रुगेगा एक ब्लू चीप माल लेने वाला चीप आद मी दिखता हूं गया वजह कॉस्टली चीजिए एक बार यह ट्राइक कीजिए वह से कली आया है यह मॉडल शहर में कहीं नहीं मिलेगा साथ एटम करीदा है तो 2000 रुपए का मिलता है आपको डिसकाउंट नहीं चाहिए बिल कितना हुआ बॉल यह लिजिए यह ब्रहू इस आइटम राजा को बिल देने का फायदा अब इस बिल में जितना एमॉंट होता क्याश दिला का है मेरे साथ मजाग कर रहे हो क्या इस बिल का एमॉंट भरो वर्नस सारे आइटम यहां रख दो अबाव वापास रखने है बोल रहे है यह कलमंदी पहले दिखाने चाहिए थी इस एरिया में दुकान खोलने से पहले जैसे ग्रहक के बारे में पता किया था बिल्कुल वैसे ही हमारे बारे में भी पता कर लिया होता है या दख ना आइटम राजा ओव जैसे चश्मा बेशने वादे दुगान धार का भाई न एच्छे टोपी पहना दी बैचलर के घर में लेडी वाइस हां मोटे के घर पे पत्ली सी लड़की फेस दिखाई नहीं दे रहा है ये क्या ये सा बैटे बैटे क्या देख रहा है अंकल वो अपने घर में जो लड़की आई है ना कौन है वो वो लड़की मेरे फ्रेंड की बेटी है अहां बहुत अच्छी है मेरे फ्रेंड की बेटी है मतलब मेरी भी बेटी है ऐसा वैसा कुछ सोचा ना तो मार डालोंगा सोचने में भी पाबंदी अलो फूपर जो तुम्हारे साथ है उसे भी बता दे ना जब मैं हूं तो दूसरे को इंट्री की दूँगा वाइस असुर जी अरे बाप्रे चाचा चाचा बोलने वाला यहां रिष्टे को लट पलट करके ही चला गया इस पे नज़र रखनी पड़ेगी अहां क्या लग रही है काश यह मेरी हो जाए मजा आएगा यह लेस खुल गई इडियट देखो भाई पहले राइट जाना उसके बाद लेप्ट चले जाना ओके भाई यह कहां चली गई मैं तो सीरेशली शौक हो गई तुम हैंदराबाद को बाए हम सब सोच रहे थे कि तुम दिल नी चले गए लेकिन तुम यहां कैसे जिस घर में तुम हो उसी घर में मैं है क्या हां लेकिन तुम यहां कैसे अमीर पेट में आइक्यू कंप्यूटर को जॉइन किया है मैंने नाइन ओक्लॉक का क्लास है मैं चलती हूं क्लास का टाइम हो गया शाम को बात करते हैं बाए बाए तुजो कर रहा है वह मुझे पसंद नहीं है भाई मैंने क्या किया यार परसुए तो चोरनी को तुने में लाइन का था और यह क्या लूप लाइन है क्या असल में वो लड़की कौन है पता है तुझे कौन है वही मेरे पापा के फ्रेंड की बेटी अंकल की बेटी मतलब व अब ही कौन है रहा है भाईया ऐसा क्यों कह रहे हो आज पार्क में आये की बोली दी ना वही तुमारी लवर हाँ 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 याद है अब चलो हम कब से यहां पर वेट कर रहे हैं लेकिन वह आई नहीं रही है टाहिम पर आने के लिए वह क्या कॉर्परेट आफिस में ओ भाईया कहा जा रहे हो वहाँ है क्या देख कर आता हूँ जाओ ढूलो उसे मैं तुम्हें पसंद हूँ क्या हूँ बहुत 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 अगर सच में रिपसंद हूँ तो मेरे साथ तुम्हें थोड़ी शरारण करनी चाहिए चाहिए शराफ़त दिखानी है तो सिर्फ एक हग बदमाशिक हनी है तो चार चुम्मे अरे बापरे चार चुम्मे क्यों तुम कहो तो पूरे चालिश चुम्मे दूंगा मैं अभी बीकॉम में पढ़ रहा हूँ नाम क्या बताया तुमने? मैंने तो नाम भी नहीं बताया तो फेर आव बतादो नहीं मैंनी बताँगा पर क्यों? मेरा नाम बहुत ही अजीव है बोलने में बहुत है और सुनने में बहुत है चाहत के ढ़ियों, मुझे जाननाए ए जी दोनो ऑक ज़्ेसे दिख रहे हूँ पेटी, अभी अभी तुमने इसे किस नाम से बुलाया? वो मैंने वो… मैं अपना नाम नहीं बताने वाला, बोला ना? तुम्हें मेरी कसम है, बताओ नहीं, ऐसा मत करो अच्छा ठीक है, बता तो वो मैंने… मेरा नाम है एजी एजी? एजी? मैंने मेरा नाम नहीं बताया, ससिर जी तो फिर अभी बतातो माइनम इस प्रेम कुमार लेकिन… प्यार से लव कुमार भी बोलते हैं लव अब यहां पर करेगा ना तो तुमारे टुकड़े टुकड़े करके चील कउओं को खिला दूँगा समझिया चल निकली आते एजी, आप दोनों एक चैसे दिखते हो लेकिन तुम शरीफ हो और यह एक नमबर का टपोरी मैं टपोरी? तुम्हें एक बात बताओं तुमारा होने वाला पती एक चोरनी से प्यार करता है चोरनी मत कहो, देवी कहो देवी जैसी है वो मैं भी वही कह रहा हूँ देवी जैसी रहने वाली चोरनी ए ए चुप रहो, पापा फॉन कर रहे है हाँ कहिए पापा कैसी हो, पढ़ाई ठीक चल रही है न मैं फिलाल दिल्ली में हूँ दिल्ली पूरा चान माला लेकिन नहीं मिला उसका एक फ्रेंड मुंबई में भी रहता है अब मैं मुंबई जा रहा हूँ मैं तुम्हारे पती को हर कीमत पर ले आऊँगा टेंशन मत लेना अभी रखता हूँ बापरे इसे तो कैसे भी करके पटा नहीं है बापरे इसे तो को स्द़ता है लगता है इस बक्रे ने मेरे लिए ही वालेट रखा है बेसिकले इन समर सीजन वेरी हार्ट, स्किन बरनिंग और बहुत परचोड़ा है एक मेरेक्ट यहाँ ब्लिंग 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 मेरा वालेट? बक्राना बक्रा निकला भाया वा चोरनी मेरा बॉलेट मार के चले गई चोरनी रूप अरा रूप रूप ताह जा रही है मेरे भाईने भर की कमाई है उसमें रूप छोड़ मुझे छोड़ रूप सुजाट समेरा भी यूप मेरे पीछ राइन जपार लूप यार व। आराख ए्या हो स मॉप सिरूआus यार बढ vida हो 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 मेरा अंग अंग इस ने डेमेज कर दिया भाइया ओढ़ को क्या किया भाइया सारी भाई तरे वॉलेट में कितने पैसे थे मैं दे दूगा पचास रूपय के लिए एक किलो मेटर के डाउड और आगई तो ने अच्छा काम किया रुख तरे 50 रुपय देता हूं जर क्या हूँ अंकल कुछ खास नहीं वो जो तुम्हारे दोस्त का वालेट खो गया था ना वही वालेट दरसल इसको मिला है ऐसे लोग आजकर मिलते का हैं वालेट लेकर उसके घर तक पाँचाने चले आए ये फोन भी ना तुम लोग बात करो है है यह लो तुम्हारा वालेट और मुझे मेरा पर्स लोटा दो कहें का पर्स उसमें का पैसा खर्च कर डाला है मैंने अरे वो तो सालरी अमाउंट था ड्यूटी कहां करती हो मंदिर में की पार्क यह बताओ लड़की होकर चोरी करने में शरम नहीं आत जॉब में रोज के तीन हजार मिलते हैं अगर में उल्टे सीदे काम ना करूं तो मैं अपनी मा को खो दूँगी मेरी बातों पर ऐसे ही वारुसा मत करो चाहो तो चल कर देख लो मेरी मा से मिल लो वारुसा होने के बाद ही मुझे मेरी पैसे लोटाना अब मा कैसी है डॉक्टर अंकल 24 गंटे के बाद ही हम कुछ कह सकते हैं वेट एंसी तो महीने पहले एक्सिडेंट हुआ था उड़ाने वाले ने जरा भी मदद नहीं की मेचने के लिए कोई प्रॉपर्टी नहीं है और नहीं सपोर्ट करने के लिए कोई फैमिली मेंबर ना मा को मरते देख सकती हूं और ना खुद को बेच सकती हूं इसलिए मैं ये घिनवना काम कर रही हूं इसकी जरूरत नहीं है प्लीज मैं ये नहीं ले सकती हूं इसे गिरवी रखकर तुम अपनी मा को बचा लो मैं बाद में इसे चुड़वा लूँगा सत्या और एक जरूरी बात ये चोरी करना बन कर दो प्लीज तुम्हारी मा के ओपरेशन में जितना खर्चुगा वो सब मैं दे दूगा चलता हूं बाईया जिसका बस्टन बेड है बेड ही फूड है ऐसी सोच रखने वाले को रॉयल फूड और लक्जरी बैड दिया है तुमने और तुम्हारी लाइफ मेरी आखों के सामने स्पॉइल हो रही है मैं देख नहीं पा रहा हूं भाईया देख नहीं पा रहा हूं तुचाही जो बोल, बट, I love सत्या, पीक्स भाईया, तुम्हारा पागलपन पीक्स पर चड़ गया है, दिल से नहीं भाईया, दिमाग से सुचो, दिमाग से सुचो, मैं चाहिए जहां से भी सुचू, पर मैं सत्या से ही शादी करूँगा, ओहो, पागल हो क्या, तुम कीचर्ड में क्य कूदना चाहते हो, मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, है, तु अपनी लिमिट क्रॉस कर रहा है, सॉरी, सॉरी भाईया, गूड नाइट, हाँ, अरे, चल निकल में, चोरी में भी है, सर्जी, सर्जी, आइटम राजा आया है, आइटम राजा, ये कौन है, इस एरिये में अपने हो, उसके बारे में आपको नहीं पता, ये आइटम राजा इतना खतरनाक है, जितना कि आइटम बॉम नहीं है, सेट, वो अपने शॉप से आइटम खरी देगा तो, आइटम तो दे नहीं होगा, और उस आइटम का पैसा भी देना होगा, मैंने नहीं दिया तो, आप तुम हो भाई हमको क्या जाहिए एक फ्रीज और टीवी चाहिए भाई बस इतना ही बाई जरा ये रेट तो देखो अरे यहां देखो एक रुपए में टीवी तीन रुपए में फ्रिज तो हार है ना सर ओफर सेल 99 परसेंट डिसकाउंट हुम् है है ऐसा है क्या अच्छा तो सेट पांस टीवी पंच लग पंदरा बॉशिंग मशीन पंद्रा लग पचीस फ्रीज फ्रीज पचीस लग पैकर दे रहे मुनेम वेल कितना हुआ है इसाब कर ले पचास हुआ भाई कितना पचास रुपिया ओके यह लो आइटम राजा को बेवकू बनाने वाला खुद आइटम राजा ही है और कोई नहीं नमस्ते माजी नमस्ते बेटा मैं आपके लिए यह फल लेकर आया हूँ कौन हो तुम बेटा मैं आपकी बेटी सत्या का फ्रेंड हूँ माजी लेकिन मेरा एक बेटा है बेटा कौन हो भाई आप आप कौन हो भाई मेरा नाम वसंत है इनका जो एकलोधा बेटा है वो मैं ही हूँ हूँ देखो सत्या मेरी नजर में प्यार का बहाना बनाने जितना गलत है प्यार करने वाले को धोका देना उस से भी ज्यादा गलत है तुम मुझे बरबर धोका क्यों दे रही हो थोका खाता है वो तेरी कलती है थोका देना मेरा काम है ये प्यार प्यार मेरे पल्ले नहीं पड़ता मैंने जी जान से तुमसे प्यार किया मेरी मा की जो निशानी थी अंगुठी वो भी तुम्हें देती तुझे वो चेन और रिंग चाहिए ना एरिया के मारवारी के पास गिरवी रखा है एक हफ्ते बाद लाकर दे दूँगी सत्या मेरा मतलब वो नहीं था जैस्ट तुमसे मैं कितना प्यार करता हूँ ये समझाना चाहता था कुशाल मेरी नजरों में पैसे की कीमत और जरूरत तुम्हारे प्यार से कहीं ज्यारा है इसलिए कहती हूँ मेरा पीछा करना छोड़ दो ओटो यहीं पर रोग दो सत्या प्लीज मेरी बात को समझो तो लीज सत्या प्लीज चले जाओ कुशाल मुझे भूल जाओ सत्या चीक है मैं यहां से चला जाओंगा लेकिन एक बात याद रखना मुझ जैसे लड़के को मिस्स करके तुम लाइफ लॉंग दुखी रहोगी चले जाओ ये लो चॉकलेट तुम भी लो ये लो ये तुम्हारे लिए दीदी आप इतने दिन कहा गई थी कुछ काम से बाहर गई थी दीदी ये किट्टू फिर से भीख मागने गया था एh कितनी बार कहूं कि भीख मागने नहीं जाना है मेरे पापा ने भेजा था दीदी तुम लोगों को कॉनमेंट स्कूल में क्यों बढ़ा रही हूं भीख मागने के लिए नहीं अच्छे से पढ़ने के लिए ताकि बड़े होकर तुम लोग इंजिनियर, डॉक्टर, आफिसर बन सको पर मेरे जैसे ना बनो चीज़ी है लीडी, आप अच्छा सब्सक्राइब करेंगे चाचा, ये उन बच्छों के लिए पैसे, याद से उन बच्छों की स्कूल फीज भर देना, ठीक है? हाँ, ठीक है, हम पर इतनी महरबानी क्यों? इसमें कोई महरबानी की बात नहीं है, मैं भी तो एक अनाथ हूँ, और मैं भी यही पली बड़ी हूँ, जब तक मैं हूँ, बच्छे अनाथ नहीं होंगे, उनकी परवरिश के लिए कुछ भी करूँगी, उनका खयार रखना चाचा ठीक है बेटी देख ली मेरी हालत? मैने का बीस हजार हो गया, दस लाख, इतने शॉट टाइम में मनी गेन कैसे करूँ यार, इंस्टन्ट मनी गेन करने के लिए छोटे छोटे रास्ते होते हैं, वो क्या है न, रेस लगा सकते हैं, जिस घोडे पर तुन दाव लगाते हो, वही घोडा जीतना जरूरी है, और लबाकुमार, इसे जुनने पर 25 लाका है नाम, सपोज, जस सपोज, ये जो नन्हा बच्चा गुम हुआ है, वो अगर हमें मिल जाए, सोचो, इन्वेस्टमेंट भी जीरो है, ऐसा हो सकता है, ऐसा ही होगा भाईया, ऐसा ही होगा, क्या हुआ है, इतना दर तुम लोग मेरी मयत में भी मूनी लटकाओगे रहे, चला जाए भी हो, आप पीने को काओगे, तो भी पीएंगे नहीं भाईया, ऐसा क्या हुआ, चोड़के जाए भाईया, तो इतनी तक लीप नहीं होती, फिर बात क्या है, पैसे नहीं, इसलिए घरवाले सारी चीज़ों को भंगार में बेच रहे, उन्हें चोरी की चीज़े नहीं, रोकड़ा कैस चाहिए, तो फिर क्या करें, कोई बड़ा अक्राइन करके पैसे कमाते हैं भाई, तो फिर सुपारी लेके मडर करें क्या, भाई, रेंदो भाई, अगर हम जेल गये ना, पैसे की वज़े से ही मेरी लाइफ बनेगी, पैसो की वज़े से लाइफ में वाइफ आईगी, ऐसा मैंने कभी सोचा नहीं था, भाईया, प्रॉब्लम को बार-बार याद करके दुखी होने का कोई फाइदा नहीं है, ये इतनी आसानी से सॉल्व नहीं होने वाला, जब सॉल्व होना हो तो हो जाएगा, सही बोल रहा हूँ, भाईया, वो पेपर वाला बच्चा, उसे पकड़ो तो 25 लाख रुपे, 25 लाख रुपे हमारी आँखों के सामने ही खड़े हैं या, चलो चलो, कहां गया, कहां गया, ग्रह अगर लात मारे तो, खुदा भी कुछ नहीं कर सकता, चलो बईया, भाई, वो लड़कर बेंस कार से उतर रहा है, तो सुचो उसकी रेंज क्या होगी, उसे ही किटनैप करते हैं, और 20 लाख का डिमान करते हैं, सिर्फ 20 लाख क्यों, पचास लाख डिमान करते हैं, ए, इस मौप को हम लेगिया, पबूल, बच्चा मेरी आपको के सामदे है, शूट कर दूँ क्या, तो क्यो, उसे हार पहनाएगा, उसे इसी वक्ष शूट कर, ठीक है भाई, ठीक, बेशरम, बेवखूफ, एक दम बुरा चॉइस है, भाईया, वहाँ देखो, भाईया, रोड पर मिस हो गया था, सडनली जाकर पकड़ा तो टर जाएगा, साइलेंटली जाकर पकड़ लेते हैं, इस बार मिस नहीं करेंगे, हुगा है, भाईया, जाएबए, सकते वोसे प्रिजफू Dias. प्रोचल कर दो दोड़ा झाल कि वुए जल भी है थाइ चलो शेके थाइ एजी ये बच्चा कौन है ये बच्चा गुम हुआ था इसको इसके मम्मी पापा के पास हम भी पहुंचाएंगे और वो लोग हमें 25 लाग का रिबॉड देंगे ऐसा पेपर में भी दिया है जिससे हमारी सारी प्रॉब्लम सौल हो जाएगी तुम लोग ये पैसो के लिए कर रहे हो इस बच्चे को उसके मम्मी पापा को दे दो उन लोगों की दुआ मिलेगी तुम दोनों को वेलकम टू साक्षी नियूज भी किद्नाप हुआ था पर उसे ढूंड लिया गया था फिलहाल के लिए बस इतना ही अप्रेट्स के लिए देखते रही साक्षी नियूज ए जी शायद आपने पुराना नियूस पर पड़ाए बच्चे और लेडी गुम होकर उसके परेंस को मिल गया था मिल गया था मतलब बच्चे को आपने दुबारा किद्नाप किया है हां किद्नाप किया है बच्चे को आपाँ मुझे मत बारो, मुझे मत बारो, रंगा, मैंने तुम लोगों को राना के पास काम पर लगवाया था ना, और तुम लोग मुझे ही मारना चाहते हैं राना, राना मैंने तुमारे सप़ कोई दुक मारा सी रेकिगी, मुझे छोटो मैं सुभारे हाज है जोरका हमुझे जाने दो, तुमें शायद गलब सानी हुई है खुद पर मैंने जितना विश्वास नहीं किया, अपने बाप पर नहीं किया, उतना तुछ पर किया और तुने क्या किया? लाना, लाना मुझे छोड़ दो, मैंने तुमा से दोगे भाजे नहीं किया अगर कमिटमेंट में लास हुआ, तो सह लूँगा, बरदाश्ट कर लूँगा, लेकिन दोखा दिया तो मार दूँगा किडनाप हुए उस बच्चे को हर जगे ठूंडा गया, पर उसका कोई पता नहीं चल पाया है हमने बच्चे की मा का इंटर्व्यू लिया है, देखते हैं उनका क्या कहना है मेरा बच्चा मुझे लोटा दो, तुम्हें चितना पैसा चाहिए उतना में दे दूँगी मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ, हमें जो कोई इन्फरमेशन देगा, उसे चितना पैसा चाहिए मैं दे दूँगी एक मा की तकलिफ समझे, मुझे मेरा बच्चा लाटा दो इसकी बारे में लोगों का क्या कहना है, आइए जानते हैं उन्हीं की जुबानी तो किटनापर मुझे मिल गया ना, तो उसकी बोटी-बोटी कर दूँगा अगर वो किटनापर एक बार मिल जाए ना, तो उसके बाल की जगा गरदन काट दूँगा बच्चे को किटनाप करने वाला मिल जाए, उसे काट कर मिर्ची पाउडर लगा दूँगा पूरे दिश में पहले टीवी बंद करो बहुत गुसा है, हमारे समद टीवी पर जितने लोग दिखा है, सब भढ़के हुए हैं भाया, कहां जा रहे हो? पुलिस टेशन, बच्चा लोटाने के लिए, ऐसा मत करो लवा, हमने तो कोई गलती नहीं की है, तो हमें डरने की जरूरत नहीं है इमोशन में आके रॉंग डिसिजन मत लेना भाया, प्लीज ये पुलिस स्टेशन, ये अरेस्ट, ये किड्नैपिंग, इसकी हमें क्या जरूरत है? भाया, पैसों की जरूरत मुझसे ज्यादा तो तुम्हें है एजी, पिछली बार जब ये बच्चा किड्नैप हुआ था, तो कोई आदमी उसे बचा कर घर ले आया था लेकिन उस आदमी को मार दिया गया ऐसी खबर आई थी, इसलिए थोड़ा संभल कर लगता है इसका दिमाग खराब हो गया है पापा फोन कर रहे हैं स्पीकर आउन करके बात करो हलो, बेटी सुब्बू, पूरा मुंबई भी चान मारा, लेकिन दामाद कहीं नहीं मिले, सुबह तक हैदराबाद पहुंच जाओंगा पापा, उन्होंने मुझे गोवा से फोन किया था वहां पर क्या कर रहा है वो, उन्होंने न, वहां पर एक लड़की से टाका फिक्स किया है जी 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 गोवा में लाओ, उसका नंबर दे मुझे पब्लिक फोन से फोन किया था पापा, कॉल बेक किया तो वो वहां से चले गए थे मैं अभी गोवा जाकर उसे डूड़कर उसे पकड़कर लाओंगा, तू बिल्कुल चिंता मत करना ठीक है ठीक है बापा, भापरे गोवा गय हो कभी, वहां किसी भी लड़की को देखा तो बहुत सुन्दर लगती है इनके दमाद को मैं परणाम करता हूँ, उनीके चक्कर में तूम पूरा इंडिया घुम रहे है तुम लोग क्या सीक्रेट सीक्रेट बात कर रहे हो नहीं मालिक नहीं, हम दमाद के लिए प्लानिंग कर रहे हैं बहुत प्लान कर लिया, पहले गारी में बटो अंकल, आप सब कौन हो? हम सब तुम्हारे दोस्त हैं अंकल, मुझे मेरी मम्मी के पाश जाना है, अंकल ले जाने के लिए ही लाए हैं जब तक हम ले नहीं जाते, तब तक जरा सा शान्त रहना ओक्या अंकल, आज मेरा हापी बद्द है, अंकल अंकल, अंकल, थांटी अंकल, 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 अंकल हुआ अंकल क्या वर्क कि पानिक कि नीजिए अजर्ट माने फोना सहा नहीं किया था सुब हैं सै किपनी बार बोला फिर भी वह पानी तक नहीं पी रहे हैं श्तां कचिना ने कहा कि कल तक वह हमारे बच्चे को ढून निका लें़े पुलीस, प्रेस, मेडिया सब ही हमारे बच्चे को ढूने में मदद कर रहे हैं तुम टेंशन मतलो प्लीज कुछ खालो मुझे भूक नहीं है मुझे अकेला छोड़ दो प्लीज तुम चले जाब यहां से प्लीज ले मियालो बच्चे का कुछ पता चला की नहीं अभी तक नहीं अंकल प्रेस में दिया है कंप्लेन भी किया है चल्दी ही कुछ होना चाहिए अंकल आपका कोई पुराना दुश्मन है क्या यह हाथ मदद के लिए उठते हैं किसी का नुकसान पहुचाने के लिए नहीं समझ में नहीं आ रहा ऐसे में मेरा दुश्मन कौन हो सकता है बच्चा कहा है कैसा है खाया भी है कि नहीं कुछ पता नहीं चल अब इसकाया खोल दे भाई मुझे माफ कर दो प्लीज भाई मुझे मत पारों मैं आपके पैर बढ़ता हूं बाई मैं आपके छोटे बाई जैसा हूं अरे तु बाई जैसा नहीं है रे मेरा छोटा भाई ही है लेकिन उससे यह उमीद नहीं थी अरे तुम लोग दस सालों से मेरे साथ काम कर रहे हो लेकिन फिर भी पचीस लाग की लालच में आकर तुमने उस बच्चे को उसके हवाले कर दिया अब सब के सब मरोगे इस बार बच्चे को मार करी वापस आऊंगा बाई यह मेरा वादा है यह लास्ट चांस जा ठीक है बाई है अगर इस बार बच्चे को नहीं ला पाए तो जिंदा नहीं छोड़ना चलो जाओ रे भर उससे उसे कोई नहीं बचा सकता कोई भी नहीं आज कल की हिरोईने छोटे-छोटे कपड़ों में गरम-गरम ऐसास ती लाती है भाई कैसा गरम-गरम ऐसास रे इतना गरम की छाती पंदा थोड़त ओमलेट है उस दिन शॉपिंग मॉल में जो बच्चा दिखा था ना वह बच्चा गुम हुआ है उसे धून कर दोके तो पच्चीस लाग मिलेगा और अगर दिमांड तो एक करोड तक भी मिल सकता है अगर बच्चे को पकड़ को उनके सुपूर्ट किया तो इनाम का पच्चीस लाग मिल है अपने पास केश की तना किऊ भाई निया लेकिन कि उसके लिए कश क्यों भाई लेंजिना खरीदनी अरे चार के लिए क्यों भाई हमारे लिए तो सफ फ्री है बने बिजिनेस बढ़ लिया आब फ्री में कुछ नहीं पैसा दोर खरीदो पानी के लिए पैसे नहीं है थोड़ा मदद केज़े भाई साब ए आगे बढ़ इनके पास पैसे नहीं होगे कर दे आप सेकेंड हैं अपकी इमिश के लिए गंदा रहे अच्छा यह बता यह बैंड कितने की अगर इसे रेट बताया तो उतना है पैसा मुझसे यह ले लेगा अरे यार लाइफ में पहली बार पैसा दे के कुछ खरीदने आया हूं और यह बोल रहा है कि फ्री है बाबू क्वार्टर के लिए वार्टर नहीं है थोड़ा मदद कीजिए उसे यह ले किया रहे है इधर आ रहे यह ले बाई यह बाई तो चल निकला पहले पैसा उठा क्या यार दान करो या ना करो समस्या ही है इसे जल्दी सा सम्षान लेकर जा तेरे गिफ्ट के बदले मेरा यह र पोबलम चलता ही रहता है अब बोलिये क्या है मेरे पोते का कुछ पता चला है हम कोशिश कर रहे हैं न हम आराम से नहीं बैठे हुए हैं मिलते ही आपको बता देंगे लीट सर मैं मेरे बच्चे की बिना रह नहीं सकती देखो मैडर 24 गंटे में तुमारे बच्चे को हैं और पुलिस ने पकड़ा तो 25 रूपए भी नहीं ठीक है मिलते ही आपको इंफॉर्म कर देंगे अब आप जाएए भाईया हम बच्चे को उठा कर लाए थोड़ा पैसा मिलेगा सोच कर हमें ला ले चाया अरे बापरे उठा किड्नेपर का टैग लग गया अब ये सब छोड़ो भाईया एक काम करते हैं इस बच्चे के घर जाकर इस बच्चे को दे देते हैं वो जितना भी पैसा देंगे उससे पांच कैप खरिद कर सेटेल हो जाते हैं अब बस इस कंफ्यूजन को मैं सहे नहीं पाराओ भाईया वैसे ही मैं बहुत बड़े प्र मैं सच में प्यार कर रहा हूं सच में प्यार करता है तो कौन है वो लड़की मैं बोलूंगा तो आप बुरा मान जाओगे ओ उस दिन पार्क में वो नहीं तो फिर कौन है आ वो अपनी सुबा लक्षमी भाईया भाया ऐसे सीरियसली मत देखो मैं सीरियसली उसे प्यार करता हूं थ्यान से सुन लावा मैं सुबा लक्षमी को तब से जानता हूँ जब हम छोटे थे वह सच में बहुत संसकारी लड़की है तुझ जैसे टपूरी के साथ उसकी नहीं जमेगी मुझ जैसे टपूरी को ही ऐ मारी पास पैसे आएंगे ना उससे मेरी लाइफ सेट हो जाएगी क्या हुआ भाया बेटा अब अपनी नया खोदी पार लगा ले भाया हाई देखो लव तुम और वो एक जैसे बिल्कुल भी नहीं हो तुम सच में उन्हें बहुत सपोर्ट कर रहे हैं चाहते तो मना कर सकते थे लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया उन्हें हर कदम पर तुम मदद कर रहे हैं तुम टपूरी तो हो लेकिन प्यार प्यार करेक्ष्मी सुबह लक्ष्मी इतना सब कुछ बोल दिया लेकिन जो बोलना था वो तो बोला ही नहीं मैं छोटे गाव से हूँ मुझे शर्म आती है लेकिन मुझे नहीं आती एक चाह देना क्यों काका बच्चे के बारे में कुछ पता चला उसे ढूंद तो रहे हैं लेकिन जो भी कोशिश कर रहे हैं सब बेकार हो रही है बच्चा मिले तो मुझे भी जरूर बताना काका क्योंकि मुझे डर है कि वो लोग उस बच्चे को मार न डाले ऐसा नहीं होगा नजाने कौन है वो लोग जो हम सब को इतनी तकलीट दे रहें जबसे वो बच्चा गुम हुआ है उसकी मा के हालत बहुत ही खराब है अन्न का एक निवाला तक उसने मुँमें नहीं डाला पता ने क्यों भगवान भी अच्छे लोगों कोहीं कष्ट देते हैं हम क्या कर सकते हैं काका अगर उस बच्चे को मिलना है तो उपर वाला ही कुछ कर सकता है हे लव बच्चे के घर से इंक्वारी करके आ रहा हूं तू बच्चे को तयार कर, मैं अभी कह रहा रहा हूं वो लोग बहुत अच्छे लोग हैं, हम लोगों कोई प्रॉब्लम नी होगी चलो ठीक है भाईया, वो 25 लाग की बाद कंफर्म है ना? तु जल्दी से बच्चे को तयार कर मैं अभी पहुँच रहा हूं तक्किल तक्किलता 25 लाग रुप्य आरहा है औरे पैसा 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 हाहा अरे वनकार मनकार अइजड Sü weld 3 अंकल अंकल प्या डांस के आपने अब महरणालेगा क्या तेरी तो, तुझे कैसे वारो, तु मेरा बेरर चेक जो है, चोटो, बच्चे, रुक यार, ऐसे क्यों रो रहा है तु, मुझे आइस्क्रीम चाहिए, आइस्क्रीम चाहिए, कुशलंकल को फोन करता हूँ, वो हाते समय ले आएंगे, मुझे अभी चाहिए, नहीं तो मैं जोर कुशल, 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 लगता नहीं उसके नसीब में उसका चेन है, बाहर से तो डोर लॉक है, लेकिन अंदर से टीवी की आवास आ रही है, इस बच्चे को मैंने कहाँ देखा है, कहाँ, हाँ, पेपर में देखा है मैंने, इस बच्क्चे को लॉटा दिया, तो मेरा प्रब्लम सौल द ये, हलो हलो पीबी हाँ बोलो सत्या बच्चा लोटाने वाले को 25 रुपया दोगे पेपर में ऐसा छपपाया था ना यह खबर सही है क्या ओओ छपा है तो जरूर मिलेगा हलो हलो थैंक यू थैंक यू सर्व नमस्ते जी आये आये बैठ ये बैठ ये आपका बेटा हमें एरपोर्ट में मिला बच्चा का है जी आइस क्रिम खेलाने के लिए कॉंस्टेबिल से बाहर लेकर गया बच्चे को किड्नैपर करना चाहता था तब ही वो पकड़ा गया और मैंने आपको बुला लिया अपना चेरा दिखाई ने देपन, यें तो मेरे दामाद जी है दामाद है आपका फिर आपके पोते को उसने क्रिणैप क्यों किया किरन अपने बैटे का क्रिणैप क्यों करेगा ठ्चाह कि पास एक है क्रिण के बास एक और ट्वींस बच्चे हैं यह व्युथ हैं यहां जी सौरी किरन जी ये ट्विन ट्विस का मुझे पता नहीं था सर तेरी कहानी में मुझे कोई दिल्चस्पे नहीं है मुझे मेरा बच्चा वापस है यह बस किरन प्लीश शांत हो जाओ घर जाके बात करते हैं किसके घर पर जब से यह मेरे साथ सारे संबन तोड़के चली गई है तब से मेरा उस घर से कोई नाता नहीं रहा है सुनिए इंस्पेक्टर कल सुबहें तक हर कीमत पे आपको मेरे बच्चे को लोटाना होगा वरना मैं बता दूँगा कि मैं काउन हूँ कैसे पुलिस वाले हो तुमसे एक बच्चे को ढूड़ने को कहा दूसरा बच्चा भी खो दिया सार चला बिटिया इस चहर के बच्चों की सुरक्षा के संबंद में विप्रक्ष की पाटी के लोगों ने बहुत अंखा मक्या चल्दी से भागते हैं इससे तो मेरा कैप का धन्द ही अच्छा था हुआ है क्या कर रहा है लगेच क्यों पैक कर रहा है उस बच्चे ने आइस क्रीम के लिए मुझे बाहर भेजा और मेरे आने तक वो कहीं भागिया अब बच्चा पुलिस टेशन जाएगा यह कंफर्म है और मेरा नाम बुलेगा यह भी कंफर्म है उसके बाद मेरा इंकाउंटर अबे मैं तो ताला लगा कर गया था ना तो तो बाहर कहां से निकला कौन हो अंकला मुझे यहां क्यों लाए हो और अब एक ब्रेकिंग लिउस पिछले हफते के नैप हुआ बच्चा जो प्रसिद बिजनसमेन प्रसाद राव का पोता है जिसका नाम लवकुमार है अब तक कर लिया था उसके बाद फिर से उसकी किड्नैपिंग हुई है फिर हमारे सुत्रों से हमें सूचना मिली है कि उनके एक ही चेहरे के जुणवा बच्चे है एक बच्चे का नाम है लवकुमार और दूसरे का नाम है कुशल कुमार सूचना मिली है कि पती-पत्नी अलग रह र रहे हैं आपको बता दें जैसे इस फैमिली में एक बच्चे के बाद दूसरे बच्चे की किड्नैपिंग हुई पूरी मीडिया में संसनी फैल गई है भाईया अब सारी बाते क्लियर हो गई जो हमारे पास पहले था वो लव कुमार और यह है कुशल कुमार अरे बापरे हमें पता भी नहीं चला और हमने दो दो बच्चे किड्नैप कर लिए बैसे भाईया अब दूसरा वाला बच्चा गया किदर अब मैं राइम बोलूँगा और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी मेरे साथ बोलो बाबू इन गवारों को इंग्लिश बिलकुल नहीं आदे तू मुझे इंग्लिश में बोल मैं हिंदी में लोगों को ट्रांसलेट करता हूँ ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार चमकने वाला चमकने वाला चोटा सा तारा हूँ यह दुनिया अपने सर से भी बड़ी है यह दुनिया अपने सर से भी बड़ी है यह दुनिया अपने सर से भी बड़ी है आसमान में हीरा जैसा चमक रहा है आपका ट्रांसलेशन तो धूम से भी सॉलिट है अब भाई तुम्हें बैटिंग करनी आती है यह गली किरके टीम का कैप्टन था मैं अरे भाई मैं उस बैटिंग की बात नहीं कर रहा अरे और कितने टाप की बैटिंग होती है अरे वो नहीं भाई अरे मुझे अभी तक मौकाई नहीं विला अभी तक क्यों नहीं भाई आप तो बोनी कर लो लेकिन वह मानेगी क्या भाई ऐसी बातों में ज्यादा सोचने का नहीं बस घोड़े पर सवार हो जाना चाहिए भाई मैं बच्चे को लेकर बाहर चला जाता हूं चला जारेगा अीभी तो मैं जेंगोके ही रो जैसा स्टाइल मार रहा है है परस्टाइंभ था मेम तो तुझे नहीं लगता जिंदकी में थोड़ा लेट हो गया है तो लाइसा बांदा है तो बहुत मुश्किल होगी चोड़ दिया तो बहुत मस्ती होगी आज खुदा मुझे सकते मेरभान है अभी कोलाूं अरे ये क्या हो रहा है भाई आई आखो पाई इसे क्यों चिला रहा इस टाइम है ना अईसम ही शोर मचाते गाइख जाड़ों चैनले बाई ने सचुने फुरी कर ली है आख अब आख पीडाई यह ना अग्राइबsınız वो अग्रोजस का मांने ही जो सोचागों नहीं जो सोचा वह नहीं हो रहा है कुछ और यह ओर रहा है कुशन नहीं मैं हूँ लवा तुम्हारी प्रॉब्लम दूर करने के लिए हम दोनों कितनी बड़ी प्रॉब्लम में फसे हैं यह पता है तुमें ऐसा होगा मैंने कभी सोचा भी नहीं था हमें जैसे पहले सी पता था लग राइट से हाया और लेट से निकल गया और डाइरेक्ट छूमनतु हो गया अंकल अंकल टूटूजा हाव माच अगर इसना मुझे पता होता ना बच्चे तो मेरी ऐसी हालत होती क्या आपको कुछ भी नहीं बता है अच्छा यह बात तो मुझे पहले से पता है क्या हुआ उस बच्चे को ऐसे क्यों देख रही हो तुम मेरी बहन का बेटा है वो इतनी ओवर एक्टिंग मत करो पेपर और टीवी में मैंने भी इस बच्चे को देखा है देख लिया है सबको इसके बार में बता है अरे वो बात नहीं है एक घंटे पहले ये बच्चा आइटम राज के पास था फिर वो तुम लोगों के पास इतनी जल्दी कैसे आ गया आइटम राजा यह आइटम कौन है और बच्चा उसके पास कैसे गया परसो कुछा की चेन और रिंग लोटाने के लिए जब मैं उसके घर गई थी एक बचाओंगा तो मुह गुलाब जामुं जैसा फुल जाएगा तुशे पता है तेरे फिल्मी प्राब्लम को खहत्म करने के लिए भाई ने एक रास्ता निकाला तो एक बच्चा किट्णैप उससे बचने के लिए दूसरा रास्ता निकाला तो दूसरा बच्चा किट्णैप तुझानती है हमने कुछ भी नहीं किया और हम पर दो बच्चों के किट्णैप का इलजाम लग गया भाया तुझ जैसी चोरनी से सच्छा प्यार कर बैठा है और उसकी जिन्देगी के साथ खेल रही है तुझे उस पर जरा सा भी तरस नहीं आता उनके पास इतनी प्रॉपटी है कि दोनों हाथों से खर्च करने पर भी खतम ना हो लेकिन फिर भी वो सिर्फ 25 लाक रुबयों के लिए वो इतनी मेहनत कर रहे हैं उसकी वज़े सिर्फ कुशार इतने दिनों से मैं तुम्हारे प्यार को समझ नहीं पाई आई लव यू एजी ज़र ऐसे देखो जो होना ता वो हो गया अभी जाकर बच्चे को पूली स्टेशन में दे आते हैं बेटी अरे पाप्रे अरे पाप्रे अरे पाप्रे क्यों अरे इस बच्चे को किड्नैप करके लायो ना नहीं चोड़ूंगा तुमको नहीं चोड़ूगा नहीं चोड़ूगा तुम लोगा सच बोल रहा हूं अंकल यह किड्नैप हम दोनों ने जान बुचकर नहीं किया हाँ अंकल यह बहुत बड़ी कहानी है मुझे तुम लोगों की बातों पर पूरा यकीन है अब तो मुझे खोल दो नहीं कुशल भाईया बेलकोल नहीं अगर इस पर दया दिखाएंगे तो हम जेल चले जाएंगे बोलो मन्जूर है अरे भाई मेरी पीट में खुझली हो रहे है यह बहुत जोरो की मुझे खोल दो खोल दो भाई एजी एसा मत करो यह मेरी पापा के फ्रेंड है छोड़ दो इन्हें क्यों बैटे क्यों इसे अपने पती की तरह एजी एजी करके बुला रहे है हो एजी सुनो जी अंकल आपको एक सेंसेशनल न्यूज बताओ सेंसेशनल न्यूज ही है ना तो फिर सुनाओ सुनाओ यही है कुशल कुमार जिन्हें पापा ढून रहे है अरे बाप रे रेस्ट गेस्ट और फिर यह ने अट्वेस्ट यह सब क्या है भाई देखो सच सच बता दो यह तुमारा होने वाला पती है होने वाला हूँ मैं अपनी 25 लाख वाली कैश पाटी को फून लगाता हूँ सर एक्चुली वो पेपर में जिस बच्चे का एड दिया है ना वो हमारे पास है और वो बिल्कुल सुरक्षित है सर आप बताये कहां पहुंचाना है हम उसे वहीं पहुंचा देंगे उसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड़ दूँगा भगवान का शुक्र है यह बच्चा हमारे पास है इसलिए बच गया लेकिन आइटम राजा के पास जो बच्चा है उसका क्या अच्छा सुन भाई बच्चे को पकड़ कर दिया तो 25 लाख दूँगा ऐसा नीजपेपर में दिया है बच्चा मेरे पास है पैसा ले गरा और बच्चे को लेके जा उसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड़ दूँगा यह क्या रहे किड्नेप से मडर का पर्मूशन दे रहा है क्या पता भाई वापस पुछो ना अच्छा भाई तुम थोड़ा कंफ्यूस नहीं हो रहे हो दाई मैं किलिया रूँँ जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा दिया तो एक करोड़ दूँगा अब उसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड़ दूँगा अब उसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड़ दूँगा यह आवाज किसके आप बता सकते हैं यह आवाज ये तो हमारे विश्वा की आवाज है विश्वा, वो कौन है? वो मेरी बेटी का क्लास्मेट है बच्पन से ही उसके साथ उसकी अच्छी दोस्ती है दोनों एक ही स्कूल में, एक ही कॉलर में पड़े है लेकिन उसे बच्चे को मारने की क्या जरूरत है? यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है उसकी आप से कोई पुरानी दुश्मनी है क्या? दुश्मनी कहें तो बढ़ाई के समय उसे मेरी बेटी से प्यार था लेकिन मेरी बेटी दमाद जी से प्यार करती थी तो मैंने दोनों की शादी करवा दी वो शादी में भी आया था और उसके बाद फिर छे सालों तक नहीं दिखा जब मेरी बेटी और दमाद अलग-अलग हुए तब विश्वा मुझसे एक बार मिला था अंकल आप चाहो तो श्रीशा को एक नया जीवन दे सकता हूँ उसे फूलों की तरह रखूँगा ये क्या कह रहे हो तो मैं श्रीशा से शादी करना चाहता हूँ वाट? उठो, उठो, निकलो यहां से वो अंकल मेरी पेटी और दमाद में अभी डेवोर्स नहीं हुआ है कि वो लोग अपने लिए नया रिष्टा धून लें बस थोड़ी सी नोग छोख हुई है दोनों समझ जाएंगे और फिर जल्बी एक हो जाएंगे अंकल, मेरा ये मतलम नहीं था कॉलेज के दिनों से ही मैं श्रीशा से बहुत प्यार करता हूँ लेकिन जब उसने शादी की तो मैं उसके जिंदगी से हमेशा के लिए दूर चला गया श्रीशा ने किरन को हमेशा के लिए छोड़ दिया है सोचकर मैंने ये बात कही और कोई मतलम नहीं था मेरा प्लीज अंकल, मुझे समझे उस दिन के बाद से वो हमारे फैमली फ्रेंड की तरह हमसे घुल मिल करके रहने लगा हमारे बच्चों का ख्याल हमसे कहीं ज्यादा रखता था वो लेकिन वो हमारे बच्चों को मारना क्यों चाता है ये बात, ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही श्रीशा, I love you तुझे और तेरी प्रबट्टी को पानी के लिए क्या नहीं किया मैंने मैं इती चल्दी हार नहीं बात सकता तुझे इतनी असानी से नहीं जाने दूँगा जीतूँगा, जरूर जीतूँगा, कोई नहीं रोक सकता मुझे यूजलेस, तुझे पर लाखों खर्च किया है, फिर भी एक बच्चे को नहीं मार पाया सोचा था तू बड़े काम की चीज है, इसलिए हायर किया तेरे बदले गली के किसी गुंडे को काम दिया होता, तो मुझे इतना टेंशन नहीं होता असल में क्या माँ? हर कोई फोन करके, बच्चा मेरे पास है, मेरे पास है ऐसा बोल रहा है पहले जा कि उसका पता लगा तू, चल जा एक काम करते हैं, सत्या को आइटम राजा का अड़ा का है वो पता है इसलिए सत्या को ले जाकर उस बच्चे को ले आते है एक नमबर भया, यह आइडिया तुम्हे पहली आना चाहिए था, जाओ बच्चे को ले आओ, जाओ बच्चे को ले आओ, उस विश्वा का पूरा घर चान मारा सर, कोई फादा नहीं सर, यह विश्वा की कॉल लिस्ट है सर, और इसके हिसाब से उसका सिग्नल जुबली हिल्स के पास का है और दो इंटरनेशनल कॉल भी इसमें लिस्टेट है आपको एक बात बताना भूल गया हूं सर, तीन दिन पहले मुझे सत्या का फोन आया था बच्चा लटाया तो पैसे मिलेंगे, यह कंफरम किया था उसना मुझसे यह पात इतनी देर से बता रहे हो तुम, वह कहां रहती है बच्चा आया तो कुछार तुम यह क्या करें हो पहले का ने रुका हुआ रुका हुआ यह ए रुका हुआ लगका हुआ प्राइव रुका हुआ रुका हुआ झाल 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 किस तरह? किस तरह? वो देखो वो रहा! बाई! बखलो! मैं बोल रहा हो ना भाई उसे इसी घर में देखा था ए कौन हो तो भॉक? बच्चे को उठा ए चोड़ो! चोड़ो! क्या करें हो? चोड़ो इसे जब किसको फोन करें हो? ए ए ए ए चलो! हलो! हलो! हाई सुबू! हलो! हलो! सुबू! कुसे कुश्य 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 करना! जल! जली जरा! कौन हो भाई तुम लग? राजा! आइटम राजा! ए बाई! कुरसी में बांद के रखा है तो यह बहुट टेंजर आदमी होगा! इसके मुह में रुमाल दूदे! नहीं के बाई! भाई! हमारे पास तो अबड़ा है नहीं! बच्चे को कहा ले चलेंगे! मामा! मिक्सी मामा! सुबू! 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 कहा हो सुबू! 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 मैं ना बताए कहां चले गए थे! ज्यादा चुट तो नहीं लेगी ना? वो खुद को आइटेम राजा कह रहा था और वो उस बच्चे को किसी मिक्सी मामा के पास लेकर गया है मिक्सी मामा? मिक्सी मामा? ये नाम कहीं सुना सुना लगता है हाँ, याद आया एक बार जब वो वेवड़ा पिकर फूल टूल हो गया था तब मैंने खुद उठा के उसे उसके अड़े पर उता रहा था तो मुझे पता है कि वो कहा है चलो भाईया सुनो सुनो मुझे खोल करके जाओ तुम्हारा भाला होगा अंकल जी एज में रहने वाले आपके एज में आपको चेजिन और फाइटिंग की क्या सुरत है उनने नहीं खोला तो मैं चील लाओंगा जोब से क्या बात है अच्छा यादिला है भाईया धूस दो चलो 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 ए रेड नाइडू रेड नाइडू यह क्या हुआ तुम्हें यह किस ने किया वह चो खोलता है वह क्या हुआ ओड़ू यह कितने छोटे कप्ड़ पहन नेगे हैं यह थेने च्योड़ों वह जरी शोबागा देता है अरे तू avoirchecklair बॉत है अच्छा मूबंद है अरे घर में एक जवान लड़की है और तू ये सब देख रहा है ए भगवान वो टीवी चालू करके मुझे बादने वाला तुम्हारा दमा दिये क्या कुशर यहां पर आया है एलो वो कहीं गया ही कप था जो यहां आएगा एक मेने से यही पर मर रहा है और एक बात जानलो ज हुआ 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 ह या, come to the point. इन बच्चों को देखो मामा. मामा, आपके किसे हैं? क्यों रे? जब तु बोल नहीं पाता था, तब भी मामा ही बोलता था. तेरी शादी हो गई, और दो बच्चों का बाप भी हो गया, तम मामा की यादा ही तुझे? मामा, तुमसे मिले कितना डाग हुआ? सिक्स मंस, छे महिने. ये महिने में छे साल का बच्चा होगा? तो फिर ये किसके हैं? ये है मैटर. नो. मामा, ये डील करवा दो मामा, दो करोड मांगेगा, एक अपने लिए, एक मेरी ये. एक तू लेगा, एक मुझे देगा, हम दोनों बराबर हैं क्या? तीन करोड वसूल उससे, दो मेरे और एक तेरा. अलो. मिक्सी राजे स्पिकिंग. कौन सा राजा? मिक्सी राजा. राओडियों को और गुंडों को मिक्सर में डाल कर, बनता है मिक्सी राजा. तुमसे पहले तो किसी आइटम राजा ने फोन किया था? वो मेरा भांजा है, मैं उसका मामा हूँ. है, किपचप काम की बात कर. अभी दोनों बच्चे मेरे ही पास हैं. तीन करोड दोगे तो बच्चे तुमारे पास. नहीं तो हो जाएंगे पुलिस टेशन में जमा. ए, ए, डुक, पैसा कहा लाना यह बता. ओके. भाई, तीन करोड में कितने जिरो होते हैं? ओ, दस पंदरा होता होगा बे. ए, गमार, इधर आना. 10-15 नहीं बांजे, बारा होते हैं. आप कह रहे हो तो definitely होगा. भाईया, अब देखो मेरा जल्वा. ए, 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 हाई, सर. हाई, ए, एक्चुली, सर ने मुझे आपको तीन करोड देने के लिए भेजा है. कैश कहा है? कैश नहीं, सर. चेक है. ये लिजी. चेक है या किसी के मैयत की चादर? मैं समझाता हूँ. सर, वो लाक या दसलाकी बात हो, तो छोटा-छोटा चेक दे देते हैं. लेकिन बात करोडों की है, ना, इसलिए बड़ा चेक दे दिया. सच्छा है, मामा? मैं अब दो मैच को ऐसा ही चेक मिलता है, मैंने देखा है. हाँ, सच्छ में, ठीक है. इसमें जीरो कितने हैं, जरा गिनना तो? दो, चार, छे, आठ, दस, बारा है मामा? अब यार, हमारे पास बैंक अकाउंट कहा है? सर, यह बैरर चेक है, सर. इसे बैंक में दिखाऊगे ना, तो डारेक्ट कैश देदेंगे. सुपब यार, आज से हम लोग चेक ही लेंगे, नो कैश. या, या, इसे दो में से एक बच्चा दे दो. और एक बच्चा कहा है, सर? अब तीन करोड़ और देकर दूसरे बच्चे को ले जाओ. सर, अरे भगा ना इसको यहाँ पे. ए, चल निकल, निकल, मामा ने कहा ना निकल? आप सुपर हो मामा, जगकार. ए, तू अब तक यहाँ क्या कर रहा है? ए, तू चाहे जितनी भी कोशिश कर ले, दूसरा बच्चा तुझे नहीं मिलेगा. इज़द से तीन करोड़ लेकर आ, और दूसरे को लेकर जा. अहाँ, ठीक है. चल निकल. मामा, एक बार चेक फिर से पकरने दो ना. प्लीज. ए, इतरे मिक्सी राजा कौन है? मिक्सी राजा. इस कटाउट के पास बहुत कंटेंट है. काउंटर वेस्ट किया तो अनकाउंटर कर दूँगा. बच्चे कहाँ पे हैं? बच्चे लोग नहीं, बच्चा. दोनों बच्चे तेरे पास ऐसा तुने फोन पेका था ना मुझसे? तेरा पंटर आया था. तीन करोड का चेक देकर एक बच्चा लेकर गया. चेक? कैसा चेक? एई. तेरे चम्चे का दियो हुआ चेक है. बारा जिरो है, गीन के देख ले. क्या हुआ? नहीं, चाल आया. वाली सूट बूट पहनने से कोई डॉन नहीं हो जा था. एई, उस दूसरे बच्चे को लेकिया मेरे पास. एक धोखा खा लिया, हम दूसरी खा सकते नहीं. कैश पे डिलिवरी, वरना हम तुझे पहचानते नहीं. अब क्या बोलता है, बोल, इजजट से बच्चा देगा कि नहीं? भाई, अरे तु बच्चा क्यों नहीं लाया? तु बच्चे को बोलो, गाड़ी में ले जा रहे हैं. एई, जाकर पकड़ो उन्हें. भाई, क्या हुआ? स्टार्ट नहीं हो रही है, यार. स्टार्ट करो, जा कर रहे हो? चलो, उत्रो. सत्या, चलो. रेए! चलो. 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 चलो, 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 जाकर भी चलो, चलो. यारो चलो, लुष चलो. क्यारी क्यों थे जाकר ची. जाकर बाद हूशा. पक्नेरे ए mistake. जो जो बसे लेदा कर दो जो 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 बपने ख़ जो बपने जो वह दिखो खुआ वह देखो एए एए उदर देखो वह तुमारी बेटी है ना? बापरे पापा हेलो पापा बेटी दामाद ने फिर फोन किया था क्या हां किया था ना पापा वो काशी चले गए है वह अच्छा तो थोड़ा सा यू टर्न तो मारना बेटी बौ बापरे अब शिका से जाओगा एाicon एक लिए आपुए आप वें कुछ उन्वी आपुआ वें से एंवी आपुआ अंकल बच्चों को इन लोगों ने किड़ने किया अंकल मैंने बचाने की कोशिश की तो देखे मेरे क्या हाल क्या बंद कर तुए अपने अक्टिंग बहुत हुश यहर बनता है ना चल तुझे बताता हूं मैं यह क्या तुम दोनों भाई हो गया नहीं अंकल हां कमाल की बात है अच्छा बेटा तुम दोनों ने सिर्फ हमारे बच्चे को ही नहीं ढूंडा मेरी बेटी और दामाद को भी दुबारा एक कर दिया तुम्हारा हैसान मैं जिंदगी बननी बूलूँगा अरे यह पैसे देग कि नहीं सर बच्चों को लोटा देंगे तो पचासल गरूपे कैश मिलेगा ऐसा न्यूस पेपर में आड़ दिया था हां तो फिर यह तो मेरा दामाद जैसा लग रहा है यह मुझे हैसे क्यों गोर रहा है कौन हो तुम मैं कुशल का अंकल हूं सुबो मेरी बेटी है तो मेरे स спокой हुए ए असनी चेक मिलता है माबा जाबाक करना मुझे देगा किया देगा माबा जाओ तो आपके दोनों पोतों को बहुत संहाल के रखा हैं और इतने लोगों को पालने के लिए बहुत पेसा लगना है सर तो थोड़ा सा कुछ हमारे नाम पे भी कर दो सर सर बहुत दिलदार है ये लो चेक फिर से बेरर चेक